कोरोना का कहर दिनो दिन बढ़ता ही जा रहा है खास कर अनलॉक में तो इस घातक वाइरस ने तेजी से पैर पसा रहे है आम जंता के अलावा अब तो लगभग रोज ही कोई ना कोई सेलेबरिटी इसकी चपेट में आ रहे है अनलॉक में अब तक कई टीवी सेलेब्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए है और वो होम कॉरंटीन में है आईए बताते हैं आपको इस वीडियो में कि वो कौन्ट से टीवी सेलेबरिटीज है जिनका अनलॉक के बाद कोविड नाइटिन रिपोर्ट आया पॉजिटिव संजे गगनानी पॉपिलर टीवी शो कुंडली भागया में पृत्वी का रोल प्ले करने वाले आक्टर संजे गगनानी की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उन्होंने 12 सितंबर को अपना कोविड टेस्स करवाया जो की पॉजिटिव आया कुछ दिनों पहले बुखार की शिकायत होने पर संजे ने अपना कोरोना टेस्स करवाया था और फिर खुद को आईसोलेट कर दिया संजे ने बताया कि वो मल्टि विटामिन्स के अलावा घर पर काड़ा, आवला और गिलोई का जूस पी रहे है इसके अलावा वो भाब भी ले रहे है, और गरम पानी में नमक डाल कर गरारे भी कर रहे है हिमानी शिवपूरी हप्पु की उल्टन पल्टन में कटोरी देवी का रोल प्ले करने वाली आक्ट्रेस हिमानी शिवपूरी हाली में कورोना पॉजिटिव पाई गई जिसकी जानकारी उन्होंने सोशल मीडिया पर दी उन्होंने लिखा था मेरा कोविट टेस्स पॉजटिव आया है जो मेरे समपर्क में आये हैं उन्हें टेस्स करवाने की जरुरत है सोसिस की माने तो हेमानी एक एड़ शूट के लिए गई थी जिसके बाद उन्हें कोरोना के लक्षन दिखने लगे डांस रियालिटी शोव इंडिया बेस डांसर की जज मलायका अरोरा खान का भी COVID-19 रिपोट आया पॉजिटिव जिसके बाद उन्हें होना पड़ा होम कॉरंटीन वही शो में उनकी जगली नौरा फते ही ने संजय कोली हप्व के उल्टन पल्टन और भावी जी घर पर है कि प्रडियूसर संजय कोली भी हाली में कॉरोना संक्रमित पाए गए टेस के तुरंद बाद उन्होंने अथोरिटीज के दीशा निर्देशों के अनुसार खुद को होम कॉरंटीन कर लिया और वही उनका इलाद चल रहा है सारा खान हाली टीवी अक्ट्रिस सारा खान भी कोरोना पॉजटिव पाई गई जिसकी जानकारी उन्होंने सोशल मेडिया पर पोस के जरिये दी वो फिलहाल होम कॉरंटीन में है उन्होंने इंस्टेग्राम पर लिखा था दुर्भागिय से आज मैं कोरोना पॉजटिव पाई गई हूँ अधिकारियों और डॉक्टरों ने सला दी है कि मैं खुद को घर पर ही क्वारंटीन कर लू मैं अभी ठीक महसूस कर रही हूँ और जल स्वस्थ होने की कामना कर रही हूँ राम सिया के लवकुष में नजर आए अक्टर हिमांचु सोनी भी कोरोना का संक्रम अंचेल चुके है उनकी कोरोना पॉजटिव रिपोर्ट 28 अगस को आई थी इस बारे में हिमांचु ने टाइमस ओफ इंडिया से कहा था कि तीन दिनों तक उन्हें सर्दी और बुखार रहा था जिसके बाद उन्होंने कोरोना टेस्क करवाया और वो पॉजटिव आया हिमांचु सोनी ने 27 अगस को जाच करवाई और 28 अगस को रिपोर्ट कोरोना पॉजटिव आई करम राजपाल टीवी शो गुडिया हमारी सभी पे भारी में नजर आ रहे अक्टर करम राजपाल भी कोरोना पॉजटिव होने के कारण उन्हें होम कॉरंटीन होना पड़ा और घर पर आराम करना पड़ा इस खबर पर आपकी क्या राई है अपने लाइक्स और कॉमेंस करके हमें जरूर बताईए और देखते रहिए टेली मसाला